गुद मॉर्निंग गाइज तो हमारा वर्क आउट हो गया है और अब हम लोग जा रहे हैं ब्रेक्फस्स करके नहा के तैयारों के बाहर और हम दिखाएंगे कि आज हम लोग ममी को लेके कहां जा रहे हैं यहां पर बन रहा है हमारा नाश्ता जो कि ममी बना रही है और ममी के रहने पर यही अच्छा है कि सुबे टाइमली नाश्ता हो जाता है हम लोगों का तो ममी बना रही है नाश्ता और नाश्ते में बना है यह रोटी और सबजी विच चटनी नाश्ता हो गया हमारा और मैं आ गई हूँ बैलकनी में बैलकुनी से ये व्यू है दूप बहुत तेज है और अभी हमें बाहर जाना है रेडी होके क्योंकि आज हम जा रहे हैं मम्मी को बाहर लेकर बहुत तेज दूप है ठीक है गाइस मिलती हूं मैं आपको थुड़े देर में हम निकल रहें मूवी के लिए तो मैं आपको वहां पहुचके मिलती हूँ पहुच गए हैं मॉल और ये है उसका थोड़ा सा व्यू बहार से मैं ज्यादा कुछ तो नहीं ले पाई हूँ बहार से दूप बहुत तेज थी और हमारे टिकेट्स अल्रेडी कामना ने बुग्ट किये हूए थे तो अब हमें जाना है थर्ड फ्लोर और ये मॉल ज्यादा दूर नहीं है मेरे घर से फिफ्टीन मिनिट्स लगते हैं तो अब हम फटा-फट जाएंगे उपर तो हम लोग पहुंच गए हैं थेटर मेरी घर के पास ही एक मॉल दुराबजी मॉल तो वहां पे ही हम आए हैं ममी को मुवी दिखाने लेकर आदी पूरूस ऐसे ममी आतो नहीं रही थी बट इसे लेकर आगया ममी तो अब तो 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 ताइम है मुवी साट हो लेंगे मैं थोड़ा सा थूमी के लिए कुछ ले लेते हूं खाने के लिए फ्रयाप समेहते हूं थोड़ते हैं मैं नहीं पैण से में diffameless लुज़ा में दो मुवी देखे और हमक öl्यां तो मैं दो खाने काना जयों ज़न। मसलों होज़ा दा यूनले उसक बन गया था बस यह राइस गरम करूंगी और फिरम खाना तो लंच हो गया है मेरा और अब मैं सो जाओं क्योंकि शाम को मुझे जाना है डॉक्टर के पास तो थोड़े दर सो जाते हूं क्योंकि अल्रेडी हो गया है 2.56 और 4 बजे मुझे निकलना है तो मैं जारी हूं थोड़े दर अराम करने और मम्मी और कामना बहार टीवी देख रहे हैं मैं आपको दिखाती हूं तो वो भी शयदार है आप सोने है ओके गाइस तो मैं थोड़े दर सोई हूं और भी साढ़े चार बजे उठ गई हूं और अल्रेडी मैं लेट हो गया हूं कि मुझे डॉक्टर के बास जाना है तो मम्मी कामना तो सो रहे हैं तो मैं चुपचाप उठके तयार हूं कि अब जारी हूं उनको बिना बता है क्योंकि उनके न मैं हो लिफ्ट में और जारी हो अटो अब भी तक नहीं आया है काफी टाइम हो गया बुक के हुए तो देखते है और मौसर भी काफी अजीब सा हो रख है धूप फिर थोड़ी थोड़ी हावाइं चल रही हैं लेकिन कर्मी बहुत है कल तो अच्छा था था वैदर आज नह और गर्मी है लेकिन पता नहीं मेरा आटो भी कब आएगा मैं कब से वेट करें आटो का देखती हूं तो मैं बैठ गई हूं और जारी हूं डॉक्टर के पास मिलती हूं आपको अस्पिटल पहुंचके अच्छा में आपको दिखा लिया है मैंने तो यह बस नॉर्मल रूटीन चेकप था तो डॉक्टर ने पुछ टेस्स लिखे हैं जो कि मैं मंडे को कराऊंगी और अब मैं पीदी हूं अपना मत्के वाला पानी मत्के के बोटल में तखते हैं और मित्सी में पीते हैं तो गाइस बस आज का मेरा यही था रूटीन सुबह से लेके शाम तक का और अभी हम जा रहे हैं दिलर में देखते हैं क्या बनेगा क्या खाएंगे मैं आ गई हूं अभी नीचे अपनी सुसाइटी में ही तो अंदर सुसाइटी के ही शॉप्स हैं काफी सारे तो यहां पर सारी चीज़े मिल जाती हैं लॉंड्री है सेलों हैं और राशन के लिए भी दो तीन शॉप्स हैं तो बाहर जाने की इतनी जरूरत नहीं पड़ती है तो यहां से मैं ले लिए कुछ समान जो चाहिए मुझे और हम एक दिन पहले ही ले लेते हैं तो बेटर रहता है क्योंकि सुबह जल्दी खुलता नहीं है शॉप्स है तो अभी से थोड़े बहुत समान लेके रखती हूं और मैंने ले लिया है जैम और बागी समान लेके फ